क्या हल चाल है दोस्तों स्वागत दो चुका है आपका हमारी एक और वीडियो में अगर आप चेस करना चाहते हो 30,000 बजट में बैस स्मार्टफोन देखो 2024 के नए स्मार्टफोन अभी आ चुका है जिसमें हमें 90 FPS तक के ग्राफिक्स मिलते हैं बीजिया में होगी और वाइस स्मार्टफोन के वीच में आप दोस्तों हमारे साथ बने रहे तो मैं आपको बताने माला हूँ है स्मार्टफोन जिसमें कैमरा बैट्री अपास चार्जिंग स्पोर्ट एमूले डिस्प्ले साथ में बड़िया गेमिंग प्रोसेसर और आपको वैल मिलने वाला है तो स्मार्टफोन जातार लोग को पोको के स्मार्टफोन गेमर्स को बहुत जादा पसंद आते हैं तो अगर पहली बार पोको का फोन यूस कर रहे हो तो मैं आपको रिकुमेंट करना चाहूंगा यह फोन तो इस फोन के भीच में बड़िये चीज़ें कों सी मिलती है उसके बा बनेगी यहां पर बैटरी 5000 ने पेर की दिया 67 वार्ट की फास्ट चार्जिंग स्पोर्ट मिल जाती है तो गेमिंग के लिए मिटेक डैमेंट सीटी 8300 अल्ट्रा का प्रोसेसर दिया गया है गेम प्ली आप भीजिया में 90 fps तक के ग्राफिक्स में कर पाओगे 8gb की रह में 128 यह वाला एंड्रो वर्जर 14 का लेटेस फोन है तो आप इस फोन को बिल्कुल मिसमत कीजिए जाकर इसको प्रचेस कीजिए दोस्तों यह फोन तो देख लिया बट नेक्स फोन इससे जादा कई गुना बहतर प्रोमिस देता है नंबर फोर पे आता है आईक्यू नियोग यहां पर 6.78 इंचीज की 120 हर्सी रिफेस्टर के साथ एमुलेट इस पर मिलती है बैक के कैमरे 64 मेगा पिक्सल 2 मेगा पिक्सल 2 मेगा पिक्सल के 3 कैमरे मिलती है जो की 4K वीडियो स्पोर्ट करते है 30fps के बिच में 16 मेगा पिक्सल का फ्रंट का कैमरे दिये गया जो की 1080 की बैटरी दी गई है और साथ में 120 वार्ट की फास्ट चार्जिंगी स्पोर्ट मिलती है इसमें गेमिंग के लिए प्रोसेसर भी बहुत ज्यादा नेक्स लेवल है मिडेट डैमिट सिटी 8200 का प्रोसेसर दिया गया है एड़ यह दोस्तों इंडिया का 5G फोन बहुत ही ज् सोडीन आ जाएगा तो गाइस दगर आपको यह फोन परसंद है ना यह फोन आ पूरे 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 30,000 के बीश में परचेस कर पाऊगे तो गाइस यह फोन तो मुझे भी बहुत जादा अच्छा लगा नबत श्री वाला तो दोस्तों यह मोटो एज 40 मोटो के फोन वैसे दोस्तों बहुत ज्यादा बढ़िया प्रोफोर्मिस यह और यहां पर बात करते हैं इसके कुछ बेसिक फीचर्स की 6.55 इंचिस की ओली डिस्प्ले मिलती है 144 हर्ट सिर्फ यह फैसर दिया गया और दोस्तों यह एक और डिस्प्ले ओला फोन है जो मैं आपको बता रहा हूं 27,800 रुपीस के बीच में 28,000 है बहुत अच्छी डील है इसके लब आप अगर अगर आपको डिस्काउंट वगरा भी मिल जाते हैं वैसे दोस्तों बहुत जादा बढ़िया है इतनी जादा रिफ्रेश्ट वाला फोन इस बजर में बहुत जादा मैटर करता है तो आप इस परचेस कीजिए मैंने आपको लिक दिया हुआ है यह वाला फोन तो आपने देख लिया बट सैकी नंबर पर जो फोन आता है यह है यह वी ट्वैलो प्रो प्लस तो भाई साव यह जो फोन है वान ट्वाटी एक्स डिजिटल जूम के साथ आता है इस फोन के बीच में सबसे खास चीज यह है तो यहां पर इसके बात करते है कि गेमिंग के लिए फोन कैसा है तो यहां पर आपको 6.7 चीज की 120 हर्स रिफैश्ट के साथ एमलेड इस्प्रे मिलती है 50 वेगापिक्सल 8 में आपक्सल 64 में अपक्सल के कैमरेज मिलते है पोर के वीडियो स्पोर्ट करती ह 30 fps के बिच में 32 में अपिसल का फ्रंट का कैमरेज दिया गया 1080 वीडियो बना सकते हो तो 5000 पेर की बैट्री दे गया और सूपर वोक पास्ट चार्जिंग की स्पोर्ट दी गया जो की 67 वार्ट की फास्ट चार्जिंग स्पोर्ट मिलती है आपको कुन 50 पर सेंट हो जाएग और साथ में केमेस के लिए ओल राउंडर यह फोन एक बैटर फोर्मिस देने वाला बेस्ट फोन है नबर वान प्लस नोट 3 तो दोस्तों वाल प्लस के फोन इंडिया में वैसे भी बहुत सारे लोग पर चेस करते है तो लोग को पसंद भी आते है तो दोस्तों यह वाला वा 80W की वाक पास चार्जिंग स्पोर्ट है दोस्तों इसके जो कैम्रेस देना वो 20x डिजिटल जूम के साथ है 20x के साथ आप जूम करके वीडियो बना सकते हो फोडो की सकते हो गेमी के लिए प्रोसेसर में डिया गया है तो गाइस जो स्नैपड्राग नेट जनरेशन 2 या 3 क इस बजट के विच में आते हैं वैसे मैं बताना चाहूंगा कि डामेंट सिटी 9000 का बहुत ही जबरदस प्रोसेसर है तो इसमें गेम्पले इतनी नेक्स लेवल होगी तो आप भाई एक बार खेल के जरूर देखो यह वाला फॉन तो आप लोगों पर चेस करना चाहिए तो आज की वीडियो में जो मैंने आपको पांच फोन बताई है पांच की वीच में कौन सा फोन सबसे जदा बढ़िया लगा वैसे यह सभी फोन के वीच में गेमिंग होगी ऑल ओवर हर चीज के लिए बैस्ट हमें फीचर दिये गए हैं तो आज की वीडियो अगर आपको पसं आपको